जल्दी आया करो जो लेट है स्टूडेंट। हाँ तो मैं फ़र्स्ट क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी करा दिया तुम लोगों को, ठीक है, कि कंपोजिशन ऑफ़ गैसेस अगर तुम लोगों को याद है, ठीक है, तो आप लोग बता सकते थे, नहीं याद है तो कुछ लोगों ने गूगल किया होगा, कुछ लोगों ने आ, क्या बोलते हैं नोट्स को ओपन किया होगा, या कुछ लोगों ने एनसीईआरटी देखी होगी, क्योंकि करके तो सारे ही आए होंगे क्वेश्चन ये, लेकिन ये नहीं करना है, ठीक है, आता है तो करो, नहीं आता तो छोड़ो। आगे देखो, among the following azeotropic mixture, मैंने आपको बता दिया एजियोट्रोपिक मिक्सचर कौन बनाते हैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन। तो ध्यान रखना जो आपके CCl4 और CH3 जो आपका कार्बन टेट्राक्लोराइड है एंड जो आपका क्लोरोफॉर्म है, ये नॉन आइडियल सॉल्यूशन के एग्जांपल है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो आप प्लीज अपने कंसेप्ट को क्लियर करो कि आइडियल सॉल्यूशन और नॉन आइडियल सॉल्यूशन के कौन से एग्जांपल होते हैं। एंड नॉन आइडियल में भी दो कैटेगरी होती है, positive deviation and negative deviation. समझ रहे हो सारे के सारे, ये सारे के सारे आइडियल है। देखो ना, ये सिमिलर से तो है, ये भी क्या है, एल्केन ही तो है, एल्काइल हैलाइड ही तो है, बस यहाँ पे हेलोजन का तो चेंज है। ऐसे ये जो सेम से दिखने वाले होते हैं वो आइडियल सॉल्यूशन होते हैं, ठीक है, आइडियल सॉल्यूशन के एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आओ, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। How many grams of methyl alcohol should be added to 10 litre tank of water to prevent its freezing at 268 kelvin? कैसे होगा ये क्वेश्चन, कौन सा फॉर्मूला लगेगा? Yes Zubia.
Ma'am delta T F is equal to K F और एम जिसमें एम मोलारिटी होती है।
मोलैरिटी नहीं होती है, मोलैलिटी होती है, पहली बात तो ये मोलैलिटी होती है।
मैम मल, मोलालिटी।
जी हाँ, और मोलैलिटी क्या होगा, फॉर्मूला लगाना है आपको बस, और कुछ नहीं करना है। मास का, सोल्यूट का mass, molecular mass of solute और सॉल्वेंट का मास, राइट। तो डेल्टा टीएफ क्या होता है, सॉल्वेंट का माइनस सॉल्यूशन का होता है। केएफ की वैल्यू आप लोगों को ऑलरेडी दे रखी है, पुट करना, गिवन मास आपको निकालना है, यही बोला ना, how many gram of methyl alcohol, तो डब्ल्यू टू आपको फाइंड आउट करना है। एम टू क्या होगा, मिथाइल अल्कोहल का मॉलिक्यूलर मास निकाल लेना है यहाँ से, सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व और फोर कितना हो गया, थर्टी टू। थर्टी टू यहाँ पे पुट करेंगे। सोलवेंट का मास आप लोगों को अब नहीं दे रखा, यहाँ पे तुम फंसोगे, समझ रहे हो मेरी बात। मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि अप्रोच कैसे करना है क्वेश्चन को, कैलकुलेशन वो आपके ऊपर है कि आप लोग कैसे करते हैं कैलकुलेशन, ठीक है। तो यहाँ पे सोलवेंट का मास नहीं दे रखा, अब कैसे निकालोगे, यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, डेंसिटी, ओ सॉरी वॉल्यूम दे रखा है, added to ten litre tank of water. अब वॉल्यूम दे रखा है, मास नहीं है, यानी कि सोलवेंट यहाँ पे पानी है, तो आपको लोगों को पता है डेंसिटी क्या होता है, मास बाय वॉल्यूम। अगर आपको वाटर की डेंसिटी पता है, वॉल्यूम है, तो मास निकल जाएगा यहाँ से, बोलो मास निकल जाएगा। डेंसिटी क्या होती है पानी की, बताना जरा, डेंसिटी क्या होती है पानी की, तुम्हें डेंसिटी ऑफ़ वाटर नहीं पता है? वन के जी पर लीटर नहीं होता है क्या? मास तुम्हें ऑलरेडी निकालना है सॉरी निकालना है, ठीक है? एंड वॉल्यूम तुम्हें दे रखा है तो मल्टीप्लाई करो, कितना हो जाएगा? टेन ही आ जाएगा तो सारी वैल्यूज़ पुट करो, आंसर निकाल लो, क्या दिक्कत थी इसमें? ये क्या है? सॉल्वेंट का कितना होता है? Freezing point zero degree Celsius है ना? यानी कि 273 और सोल्यूशन का कितना दिया हुआ है? 268 केल्विन माइनस करो, सारी वैल्यूज़ आप लोगों ने ऑलरेडी निकाल ली, पुट करो W2 निकालो, आंसर आ जाएगा तुम लोगों का डी 868.06 और मुझे तुम लोगों पे इतना गुस्सा आ रहा है, तुम में से किसी बच्चे ने भी मुझे नहीं कहा कि मैम बायो की क्वेश्चंस में मिस्टेक थी, किसी ने भी नहीं कहा। और इवन एक Chemistry के क्वेश्चन में भी गड़बड़ थी, बट किसी ने नहीं किया। या तो तुम लोग चीटिंग से ही करते हो पेपर, मैं सच्ची बता रही हूँ। ईमानदारी से करते हो तो सोचते ही नहीं हो, या अगर ईमानदारी से अपना ऑनेस्टी से पेपर करते हो तो तुम लोग it mean अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज ही नहीं करते हो, फिर क्या तुम सीख रहे हो? तुम पहले मुझे ये बताओ, जब तक तुम अपने मिस्टेक्स को एनालाइज नहीं करोगे तो क्या पता चलेगा? अगर मैं अगर मैं स्टूडेंट होती तो अगर मेरा कोई पेपर हो रहा है, मैं तो फट से उसको जाके मैम से पहले बोलती, मैम मुझे इसका पेपर दो एंड आंसर की दो, मेरे को मैच करना है, मेरा पेपर हो चुका है। बट आज तक किसी भी स्टूडेंट ने नहीं पूछा है किसी भी टीचर से। वाई? बहुत ज्यादा आता है तुम लोगों को, कोई भी सीरियस नहीं लग रहा है मुझे, ट्रस्ट में कोई भी नहीं लग रहा है मेरे को सीरियस। तुम लोग हो ही नहीं। तुम्हारा तो जब टेस्ट पेपर हो जाता तो क्यूरियोसिटी होनी चाहिए, अरे मेरे ये कैसे गलत हो गया, मैंने तो ठीक किया था। तुम में है ही नहीं, सोचते ही नहीं हो तुम लोग बिल्कुल भी कि ये क्यों, बस ठीक है फॉर्मेलिटी है, संडे को टेस्ट होता है, चल दे दिया, खत्म कहानी। मिस्टेक्स को एनालाइज करोगे ना तभी स्कोर अच्छा आएगा तुम्हारा एग्जाम में, वरना नहीं आएगा। जो मिस्टेक्स पड़ी रह गई उसको पड़े रहने दोगे तो कभी भी इंप्रूवमेंट नहीं होगी तुम लोगों में, ये ध्यान रखना मेरी बात। जो गलत हुआ है, जो आपको लग रहा था कि मेरा क्यों गलत हुआ है, मेरे अकॉर्डिंग तो ये सही है, तो पूछो ना टीचर से, पूछते ही नहीं हो तुम लोग। 53 क्वेश्चन हो जाएगा। हाँ जी 53 हो जाएगा क्या? अरे बोलो, नहीं होगा क्या?
Yes ma'am.
हाँ बाकी माइक अनम्यूट करो, पार्थ माइक अनम्यूट कर बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पार्थ तुम ही बताओगे। वन पॉइंट, इसको मैं इरेज कर रही हूँ, आगे देखो। 1.2% NaCl solution is isotonic with 7.2% glucose solution. What will be the van't Hoff factor? कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, क्या फॉर्मूला लगाऊँ?
अपने आप बोल लिया करो हैंड रेज मत किया करो। ऐसे ही बोल दिया करो जुबिया।
मैम आइसोटोनिक में क्या होता है जो जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो दोनों का इक्वल होता है तो वो वाला फॉर्मूले से आई सी आर टी जिसमें से आर और वो टी हमारा कट जाएगा क्योंकि वो सेम है फिर उससे वैल्यूज पुट करके आ जाएगा।
ठीक है। ठीक है तो यहाँ पे देखो दोनों का सेम है तो यानी कि pi one is equal to pi two यानी कि आयोटा कंसंट्रेशन इंटू आर और iota into C two R T C two किसके लिए है? ग्लूकोज के लिए है। सी वन क्या है? ये है। ठीक है? आर टी से आर टी हट जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा।
NaCl का
ठीक है? आपको क्या निकालना है? आयोटा निकालना है वोंट हॉफ फैक्टर निकालना है। आपको पता है ग्लूकोज में तो वोंट हॉफ फैक्टर क्या होता है? वन होता है ना, होता ही नहीं है। है ना? क्योंकि वो डिसोसिएट ही नहीं करता तो इसको हटा दो। यानी कि आपको क्या करना है? सी वन क्या है आपकी कंसंट्रेशन इसको क्या लिखोगे? 1.2 परसेंट सोल्यूशन को क्या लिखोगे? कि 1.2 ग्राम ऑफ़ NaCl किसमें प्रेजेंट है? 100 ml ऑफ़ सॉल्यूशन में या 100 लीटर ऑफ़ सॉल्यूशन में? ऐसे निकालोगे ना कंसंट्रेशन क्या होता है? एन बाई वी होता है ना मोलैरिटी है यहाँ पे कंसंट्रेशन तो नंबर ऑफ़ मोल्स क्या होंगे? 1.2 ग्राम NaCl का मोलर मास क्या होगा? आपका 58.5 पुट करना उसको वॉल्यूम क्या होगा सॉल्यूशन का? 100 ml लोगे उसको लीटर में चेंज कर लेना, या सिंपल आप ऐसे भी, वैसे तो जो एक्चुअल जिस हिसाब से आप क्वेश्चन करोगे वो इसी फॉर्मूले से करना है, यही सही तरीका है। लेकिन इसको आप ऐसे भी कर सकते हो सिंपल NaCl का वॉन्ट ऑफ़ फैक्टर पूछा है ना तो Na plus Cl negative ठीक है? तो दो में हो रहा है डिकम्पोज तो आई जो है यहाँ पे आप आयोटा टू भी लिख सकते थे डायरेक्ट समझ रहे हो मेरी बात? वैसे तो एन की वैल्यू टू है, लेकिन इसमें क्या कंप्लीट डिसोसिएशन है तो वहाँ पे हम आयोटा जो आपका वॉन्ट ऑफ़ फैक्टर है और डिग्री ऑफ़ जो नंबर ऑफ़ पार्टिकल डिसोसिएट हुआ है, उसको हम इक्वल ले लेते हैं। तो आयोटा एन के इक्वल होगा तो देखते ही आंसर आ जाना था ये टू ठीक है? लेकिन हाँ अगर हम सोल्व करेंगे तो इससे करेंगे, कोई ज़्यादा मुश्किल कैलकुलेशन नहीं है, सब कुछ आप लोगों को दिया हुआ है। 1.2 परसेंट एनएसीएल का मतलब तुम लोगों को पता है तो करके आए होगे ये क्वेश्चन समझ रहे हो मेरी बात? क्या होता है? अभी seven point two percent glucose solution का मतलब क्या हुआ? कि 7.2 ग्राम ग्लूकोज कितने उसमें वॉल्यूम में प्रेजेंट है?
हंड्रेड एम एल
हाँ ठीक है। क्यों वॉल्यूम क्यों लिया मैंने? क्योंकि जहाँ पे जो, क्योंकि जो ये कंसंट्रेशन है वो मोलैरिटी है, यानी कि number of moles by volume इसलिए मैंने लिया यहाँ पे, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हो जाएगा ये क्वेश्चन
यस मैम
बाकी सब चुप क्यों? पार्थ आप क्यों नहीं बोल रहे हो? नहीं आता था क्या ये क्वेश्चन? ओके ओके नेक्स्ट है फॉर द सेल आपको सेल दिया हुआ है ये ई नोट सेल की वैल्यू है इतनी। वो आपको बोल रहे हैं कि अगर आप कंसंट्रेशन जो है सी you two plus की डबल कर दोगे तो ई नोट सेल क्या होगा? Most important question most important अगर आपको ई सेल दिया हुआ है सॉरी आपको ई नोट सेल की वैल्यू दे रखी है इस पर्टिकुलर सेल के लिए, अगर आप कंसंट्रेशन को डबल कर दोगे तो क्या चेंज होगा? सपोज़ अभी ये मान लो वन मोलर है, उसको टू मोलर कर दोगे वेरी गुड कोई चेंज नहीं आएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्लास में इस पे बहुत ज़्यादा मैंने आप लोगों को ज़ोर दिया था कि ई नोट सेल क्या है आपका? इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? जि, जिसको अमाउंट से हाँ नोट डिपेंड ऑन कंसंट्रेशन जिसको अमाउंट से लेना देना नहीं है चाहे आप उसका दस मोलर लो चाहे सौ मोलर लो हज़ार मोलर लो कितना लो ई नोट की सेल ई नोट सेल की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। Value of E naught cell will remain same ठीक है आगे चलो 56 क्वेश्चन पे। द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अब देखो तुम्हें ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया हुआ है सी you two plus इसका दिया हुआ है और इसका दिया हुआ है। आपको निकालना है E naught C U two plus से सी यू तो कैसे करोगे ये क्वेश्चन
मैम पहले ओवरऑल इक्वेशन लिखेंगे।
हम्म।
और जो इक्वेशन होगी मैम उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स आएँगे तो फिर उसको और जो ओवरऑल जो इक्वेशन है उसको करके इज इक्वल टू करके और दोनों को ऐड कर देंगे स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट की मल्टीप्लिकेशन के साथ।
इधर देखो, पहले मैं ये लिख रही हूँ C U two plus electron C U plus right इसके करस्पॉन्डिंग है पॉइंट वन फाइव वोल्ट ये क्या है? C U plus electron C U इसके करस्पॉन्ड है पॉइंट फाइव ज़ीरो आपको चाहिए क्या? आपको ये चाहिए C U two plus two electron और सी यू यही चाहिए ना तो बस ऐड कर दो इसमें तो क्या हो जाएगा?
यस मैम
सी you plus से सी you plus cancel तो सी you two plus दो इलेक्ट्रॉन से सी यू अगर किसी बच्चे ने ये सोचा कि मैम इन दोनों को ऐड कर देंगे और हम आंसर निकाल के आएँगे यहाँ पे 0.65 तो पक्का उसका गलत हुआ होगा। पक्का उसका गलत हुआ होगा अगर आप लोग ऐसे करके आए हो। ये आपको तब करना है जब equation number one equation number two and equation number three तीनों में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है, तब आपको ये चीज़ करनी है। यहाँ यहाँ पे देखो थर्ड इक्वेशन में नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन क्या है? दो है, जबकि ऊपर में क्या है? वन वन है। कौन सा फॉर्मूला लगाओगे? डेल्टा जी वाला लगाओगे कि डेल्टा जी थ्री जो होगा वो किसके बराबर होगा? दोनों को ऐड करके आया ना ये थर्ड वाले इक्वेशन तो ऐसे करोगे। अब यहाँ पे क्या करोगे तुम? अरे ये क्या हो रहा है? आगे क्या करोगे? डेल्टा जी का फॉर्मूला क्या होता है?
N F E naught cell.
ठीक है E naught F F F तो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे भी सेम ऐसा।
Yes ma'am.
N three N one N minus N two करके कर लेना। सारी वैल्यूज़ आप लोगों के पास है पुट करो आंसर देखना फिर क्या आएगा। आंसर आप लोगों का सोल्व करोगे ना तो ये आएगा। क्या नाम है?
Ma'am C.
सी आएगा इसका आंसर। तुम्हें आंसर तो पता था बट तुम ये बता नहीं पाई, फिर कैसे पता था आंसर तुम्हें? हम्म?
No ma'am मैंने किया था सॉल्व।
तो वो डेल्टा जी वाले से ही फॉर्मूले से होगा अदरवाइज़ ये आप कर ही नहीं पाओगे क्वेश्चन ये ध्यान रखना मेरी बात। और पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं अब। वो वाला जमाना गया कि डायरेक्ट दो इक्वेशन को ऐड किया और दोनों के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को प्लस किया और हो गया। ऐसा नहीं आता अब क्वेश्चन ठीक है तो आप चेक कर लेना कि जो तीन इक्वेशन आप लिख रहे हो उसमें नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन सेम है है तो ठीक है डायरेक्ट कर दो अदरवाइज़ आप डेल्टा जी वाला फॉर्मूला लगाएँगे। इवन मैं तो आप लोगों को यही गाइड करूँगी कि अगर सेम भी होना इलेक्ट्रॉन तब भी आप डेल्टा जी वाला लगाना, क्योंकि एक तरह से क्या हो रहा है क्रॉस चेक हो जाएगा। ठीक है क्रॉस चेक हो जाएगा। ये कैसे किया है question for following limiting molar conductivity are given as तो आप लोगों को देखो, सब कुछ दे रखा है सल्फ्यूरिक एसिड का पोटेशियम सल्फेट का पोटेशियम एसिटेट का, आपको इसका निकालना है। तो कैसे करोगे? पार्थ कैसे करोगे? पार्थ अनम्यूट करो खुद को। हाँ तो ये सबको दे रखा है, इसका एक्स है, इसका वाई है और इसका क्या है? जेड है। प्रिया, कहाँ हो? तुम लोग बोल क्यों नहीं रहे? करके नहीं आए हो क्या? मैं नहीं करवाऊँगी आगे से ये पेपर से सोल। तुम लोग बोलते ही नहीं हो। नंबर कहाँ से आ रहे हैं फिर तुम लोगों के? साक्षी, प्रिया, पायल, अतुल, फरहाद, एक तो तुम लोग जल्दी आया करो। हाँ कैसे होगा ये क्वेश्चन? इतना इजी क्वेश्चन है ये। बताओ कैसे होगा? अब तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि तुम लोग पेपर कैसे करते हो। आपको क्या निकालना है? एसिटिक एसिड का। कैसे निकालोगे? अरे मैथ्स ही तो है सिंपल, प्लस माइनस ही तो करना है। एक तो तुम्हें ये चाहिए होगा और एक एच आवाज़ आ रही है कि गई मेरी आवाज़? मेरी आवाज़ आ रही है क्या सबको? सी एस थ्री ये चाहिए ना तुम लोगों को?
बहुत बुरा हाल है तुम लोगों का, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बुरा हाल है। करो ये वाला क्वेश्चन मैं नहीं कराऊँगी, करो खुद से। करो खुद से, कैसे लेके आ सकते हो C S three C O H करो खुद से।
मैम दोनों इक्वेशन को ऐड कर दी।
कौन सी इक्वेशन को? ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो वन और थ्री को ऐड करो तो क्या होगा? ये तो मिल जाएगा C S three C O H लेकिन तुम्हें चाहिए क्या? तुम्हें चाहिए, इधर देखो C S three C O H चाहिए, लेकिन चाहिए क्या नहीं तुम लोगों को? देखो ना ना तुम्हें सल्फेट चाहिए, ना तुम्हें क्या चाहिए, पोटेशियम भी नहीं चाहिए। क्या करोगे फिर उसका? माइनस करना पड़ेगा। ये करो तुम x by two minus y by two और प्लस जेड देखो करके तुम्हें ये मिल रहा है C S three C O H करके देखना एक बार। X minus x by two करो, उसमें से माइनस कर दो y by two और ऐड कर दो प्लस जेड तो देखो तुम्हें C S three C O H मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। प्रिया, नहीं आता था ये क्वेश्चन तुम्हें? फरहाद,
Yes ma'am.
तुम लोग बोल क्यों नहीं रहे हो? मैं बोली जा रही हूँ, तुम लोग बोल नहीं रहे हो इतना बोलने के बाद भी। तो बताओ ना प्रिया कैसे हाँ तो कौन बताएगा मुझे फिर? ये करने पे आ रहा है क्या तुम्हारा C S three C O H खुद करोगे ये। बस यार लास्ट टाइम है, मैं कभी नहीं तुम्हारी क्लास में सोल्व कराऊँगी पेपर मैंने तुम लोगों को देख लिया। In acidic medium, the rate of reaction between BrO3 negative and Br negative ion is given as ये। ठीक है, आपको रेट बेसिकली दिया हुआ है, वो ये पूछ रहा है इट मींस दैट फ़र्स्ट देखो क्या लिखा हुआ है, ध्यान रखना, अगर आपके रेट जब आप लिखते हो रेट ऑफ़ रिएक्शन अगर उसमें H plus की कंसंट्रेशन आ जाती है तो ध्यान रखना आपका रेट इफ़ेक्ट होगा अगर आप H plus की कंसंट्रेशन में कोई चेंज करोगे। ये वाला पॉइंट अपनी नोट्स में ऐड कर लेना अगर नहीं किया हुआ आपने। ठीक है? H plus की कंसंट्रेशन को चेंज करोगे तो आपका रेट भी चेंज होगा। तो फ़र्स्ट में देखो क्या लिखा हुआ है the change in pH of the solution will not affect the rate of reaction ये तो गलत है, क्योंकि पीएच क्या होता है? Minus logarithm of H plus तो अगर आप इसको चेंज करोगे मतलब अगर आप इसको चेंज करोगे तो पीएच तो चेंज होगी, लेकिन ये कह रहे हैं कि पीएच में कोई इफ़ेक्ट नहीं आएगा, ये तो गलत है। बोलो हाँ या ना, ये तो गलत है ना।
Yes ma'am.
बोल रखा है कि rate constant of reaction is two per second two per second. पहली बात है, जो रेट है H plus की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करो और वो सेकेंड ऑर्डर की है तो ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, हटाओ इसको। क्या लिखा हुआ है? The reaction rate increases by four times and doubling the concentration of H plus and ये बिल्कुल ठीक है कि अगर आप H plus की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करोगे तो आपका रेट ऑफ़ रिएक्शन भी फोर टाइम से इंक्रीज करेगा, यानी कि ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। आगे आओ, आगे है N2 is obtained by decomposition of benzene diazonium chloride. अगर आप बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड की डिकम्पोजिशन कराओगे तो आपको N2 मिलेगा, ठीक है जी। एट कांस्टेंट टेम्परेचर लिख लो, रिएक्शन लिखना चाहते हो तो। वो कह रहे हैं कि फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, ये देखो डायरेक्ट एनसीईआरटी से आया हुआ है क्वेश्चन, अगर किसी ने नोटिस किया हो तो डायरेक्ट एनसीईआरटी से आया हुआ है, ठीक है। तो कैसे करोगे देखो, uh, क्या निकालना है आप लोगों को, it is a first order reaction and the various volume obtained at different time interval आपको दे रखा है, रेट कांस्टेंट निकालना है, यानी कि के निकालना है। फ़र्स्ट ऑर्डर की क्या इक्वेशन होती है,
Two point three zero three by T log V final upon V initial.
ठीक है, यही होती है, लेकिन इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, we infinity है ना, इनफाइनाइट टाइम पे जो है वॉल्यूम दिया हुआ है, तो इसमें फॉर्मूला कौन सा लगेगा, V infinity minus V naught, V infinity minus,
V T.
ठीक है। अब क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, टाइम अपनी तरफ़ से कोई भी ले लो। सपोज मैं टाइम ले लेती हूँ fifty second, T fifty second पे आपको चेक करना है, मतलब फिफ्टी मिनट पे चेक करना है, तो क्या होगा इधर देखना एक बार, two point three zero three by fifty, right, V infinity कितना है one sixty two, initial volume ma'am zero, V infinity one sixty two, time कौन सा लोगे अभी, देखो ना वॉल्यूम कौन सा लोगे अभी, फिफ्टी पे जितना है, कितना है ट्वेंटी फाइव, बस कर दो two point three zero three by fifty, one sixty two by one sixty two minus twenty five, K की वैल्यू आ जाएगी। बोलो आएगी कि नहीं आएगी?
Yes ma'am.
Partha, Partha बोल क्यों नहीं रहे हो तुम? बी ऑप्शन आएगा, ठीक है, करके देखना सोल, ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट आओ, फॉर द रिएक्शन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट लिखो इस पे। ये जनरली नीट में नहीं पूछा जाएगा, मतलब आप लोग इस फॉर्मूले को ध्यान रखना, नीट में पूछा इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि इसकी जो कैलकुलेशन है थोड़ा सा हो सकता है लेंदी हो जाए इस वजह से, क्योंकि देखो ना ये होता है ना, सॉरी मैं लोग लगाना भूल गई थी, 2.303 लोग आ, हम क्या बोलते हैं A by A minus X बोलते हैं, ठीक है। तो जो लोग की वैल्यू आएगी ना, या तो वो लोग की वैल्यू आपको लिख के देंगे पेपर में, अदरवाइज ये क्वेश्चन नहीं आएगा फिर, ठीक है। चलो आगे आओ, आपको ये आ, कोई रिएक्शन दी हुई है उसके लिए एक्टिवेशन एनर्जी ज़ीरो है। के की वैल्यू आपको ऑलरेडी दी हुई है टेम, इस टेम्परेचर पे एट 200 केल्विन पे आपको रेट कांस्टेंट यानी कि के की वैल्यू ही निकालनी है 400 केल्विन पे। ठीक है क्योंकि आपको पता है रेट किस पे डिपेंड करता है टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो अगर टेम्परेचर चेंज होगा तो रेट कांस्टेंट भी चेंज होगा। तो अभी देखो लेकिन कैसे करेंगे इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको सोचने की ज़रूरत है। बहुत इजी क्वेश्चन है बट थोड़ा सा सोचो। पार्थ क्या लगेगा इसमें? क्या इक्वेशन लगेगी इसमें? बताओ क्या इक्वेशन लगेगी? नहीं जूबिया नहीं बताएगी। हाँ। जी बताओ क्या इक्वेशन लगेगी इसमें? आरएनएस इक्वेशन यही लगेगी ना log K two by K one minus E A by two point three zero three R T ठीक है, या मैं सिंपल लिखूं one by T two minus one by T one ऐसे ही लगेगा।
यस मैम
अभी के टू क्या है आप लोगों का? देखना इधर। के टू क्या होगा इधर देखो। ओके के टू तो आपको निकालना है टेम्परेचर टी टू पे के वन आपको दे रखा है, लेकिन यहाँ पे देखो एक चीज़ दे रखी है ई ए ज़ीरो है। अगर एक्टिवेशन एनर्जी ही ज़ीरो हो गई तो भैया ये तो पूरी चीज़ ज़ीरो हो गई, बोलो। देखो एक बार, ये तो पूरा ज़ीरो हो गया तुम्हारा राइट हैंड साइड वाली टर्म हाँ या ना?
यस मैम और के टू के वन के इक्वल आ जाएगी।
हाँ तो यहाँ पे होगा क्या? ज़ीरो यानी कि K two by K one क्या हो जाएगा? टेन की पावर ज़ीरो यानी कि K two by K one is equal to one तो के टू क्या हो जाएगा? के वन के बराबर हो जाएगा। और आपको के वन ऑलरेडी दे रखा है तो के टू की भी वैल्यू यही आएगी। तो यानी कि इसका आंसर क्या आना था? बी आंसर इसका आना था। आगे चलो। Which of the following exhibit D D transition and paramagnetism as well आपको ये देखना है कि इनमें से uh, चार स्पीसीज में से डीडी ट्रांजिशन कौन शो करेगा और पैरामैग्नेटिज्म भी होना चाहिए। मतलब बेसिकली आपको वो ढूंढना है जिसमें डीडी ट्रांजिशन भी होती है एज वेल एज उसका नेचर जो होता है वो पैरामैग्नेटिक भी होता है। तो आप लोग यहाँ पे चेक करो क्रोमियम प्लस सिक्स है क्रोमियम प्लस सिक्स है, यहाँ पे क्या है प्लस सेवन तीनों में खाली डी ऑर्बिटल है, कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है तो यानी कि सारे के सारे क्या है डी मैग्नेटिक है, लेकिन इनका कलर होता है। इनका कलर किस वजह से होता है? एलएमसीटी की वजह से ligand to metal charge transfer की वजह से, मैंने आप लोगों को बताया भी था। एलएमसीटी की वजह से इनका कलर होता है, लेकिन अगर आप ये निकालोगे तो यहाँ पे देखो मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स आएगी, यानी कि डी में क्या है, एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो क्या होगा, डीडी ट्रांजिशन होगी। क्या होगी? डीडी ट्रांजिशन होगी और नेचर कैसा होगा इसका, पैरामैग्नेटिक होगा।
पार्थ, इस क्लास के बाद मुझे कॉल करना। Which of the following is isostructural with KMnO4? याद करो ये क्वेश्चन कैसे होना था। KMnO4, KMnO4 में कैसा होता है अरेंजमेंट? ये ऐसा होता है, और ये क्या होता है? टेट्राहेड्रल। KClO4 भी तो ऐसा ही होता है, देखना एक बार, यही तो होता है बिल्कुल same, one two three four tetrahedral. तो इसका आंसर क्या आएगा? सी। ठीक है, कोई मुश्किल नहीं था।
मैम अ, इसमें ना
हाँ हाँ बोलो।
मैम इस क्वेश्चन में ना सबके कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल के फिर वो जो सी वाला था उसका के एम एन ओ फोर के इक्वल आया था कोऑर्डिनेशन नंबर से।
हाँ ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे निकाला अब तुमने? सिंपल, वैसे तो मेरे को नहीं लगता इन्होंने ये दिया कि देखो ना के टू एम एन ओ फोर दिया हुआ है, इसमें M N O four two negative है, इसमें के आइसो स्ट्रक्चरल सेम स्ट्रक्चर आपको बताना था, इसमें के एम एन ओ फोर है, ये के सी एल फोर है, बस एम एन की जगह सी एल है, स्ट्रक्चर बिल्कुल दोनों का सेम बनेगा। ठीक है, क्योंकि जब आप ये बनाओगे तो दो ओ पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ऐसे ही इसमें भी दो ओ पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, लेकिन यहाँ देखो एक ही ओ पे नेगेटिव चार्ज है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। Catalyst use in the oxidation of SO2, याद करो करवाया था ऑक्सीडेशन, जब आप इसका कराओगे तो SO3 में चेंज होगा। ठीक है, मैंने फर्स्ट स्टेप यही होता था हमारा, याद करो। ठीक है, H2SO4 की मैन्युफैक्चरिंग के लिए कौन सा V2O5 contact process था ये। ठीक है, तो I was talking about this question कि according to IUPAC nomenclature sodium nitroprusside, ये मैं कह रही थी, इसमें ना आंसर की में बी था बट इसका आंसर ए होना था। क्या होता है sodium nitroprusside? FeCN5 NO। तो इसमें आपको बेसिकली uh, इसका वो बताना था, क्या बोलते हैं, इसका आईयूपैक नेम बताना था। तो क्या होगा इसमें, सोडियम पेंटासाइनाइड हो या पें, पेंटासाइनो हो चलेगा। ठीक है, नाइट्रोसिल, नाइट्रोसिल फेरेट होगा, नाइट्रोसिल फेरेट। ठीक है, कैसे होगा यहाँ पे याद करो, मैंने आप लोगों को क्लास में दो बताया था, एक तो सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड बताया था और एक मैंने बताया था आपको ब्राउन रिंग टेस्ट। उसमें जो एनओ को आपको न्यूट्रल लिगेंड कंसीडर नहीं करना है, उसमें एनओ क्या होगा, एज अ प्लस वन होगा। तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो, प्लस टू प्लस एक्स, ये क्या है, साइनाइड की माइनस वन होती है और इसकी प्लस वन जीरो, तो कितना हो जाएगा देखना एक बार, प्लस टू नहीं आ जाएगा आयरन की, तो आंसर ए होगा। कोई करके आया था ये क्वेश्चन? कोई करके आया था ये क्वेश्चन? नहीं करके आया। हाँ प्रिया, तुम करके आई थी, ठीक था तुम्हारा? ठीक तो कैसे ही होगा, इसका तो आंसर ही गलत था, बट मेरे से किसी ने पूछा ही नहीं।
चलो, आगे क्वेश्चन देखो। Correct increasing order of wavelength of absorption in the visible region for the complexes of cobalt three plus क्या होगा इसमें? हाँ जी। वेवलेंथ क्या होता है? एनर्जी के इन्वर्सली प्रोपोर्शन होता है। पहले तो आप तुम लोग ये चेक करो कि क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी सबसे ज़्यादा किसकी होगी?
Yes ma'am.
जो स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड है तो ईएन की सबसे ज़्यादा देन अमोनिया देन वाटर तो वेवलेंथ क्या हो जाएगी? उल्टा हो जाएगा, यानी कि ये ऑर्डर हो जाएगा। इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। इंक्रीजिंग में लगाना ना तो पहले सबसे कम वाले की वेवलेंथ लगानी पड़ेगी कौन सी है ये? इथाइलिन डाइअमीन वाले की। <coughs> नेक्स्ट आओ। ये क्वेश्चन देखो। ये क्वेश्चन ना कल जेईई मेन में आया ये वाला क्वेश्चन जेईई मेन में आया हुआ है ये क्वेश्चन शिफ्ट वन में। लो बताओ। एनसीईआरटी डायरेक्ट कैसे होगा ये क्वेश्चन देखो क्या दिखा हुआ है। मेजर प्रोडक्ट बताना है और एचबीआर जो है एक्सेस में है हीट में है। तो पहले तो ना हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चन में ऑप्शन देखेंगे। ध्यान रखना ऑर्गेनिक के क्वेश्चन में अगर फंस रहे हो, नहीं समझ में आ रहा तो एक बार ऑप्शन चेक करो। ऑप्शन से बहुत अच्छा खासा हिंट मिलेगा कि क्या चल रहा है। तो देखो इसमें क्या हो रहा है, मैं थोड़ा कम कर देती हूँ इसको। हाँ तो अभी देखो ऑप्शन में देखो बी आर लगा हुआ है बी आर लगा हुआ है बी आर लगा हुआ है, ये बी आर यानी कि बी आर तो लगेगा लगेगा। और तुम्हें पता ही है पाई बॉन्ड है तो ब्रेक होगा। आपको ये डिसाइड करना है कि बी आर यहाँ पे जाएगा सी एच पे या ये वाले सी एच पे जाएगा जो सी एच थ्री के साथ लगा हुआ है। नहीं मार्कोनिकोव्स रूल लगाओगे तो दोनों एच कम है। यहाँ पे भी एक ही एच है, यहाँ पे भी एक एच है, लेकिन डिसाइड कैसे करोगे? आप लोगों को यहाँ पे स्टेबिलिटी ऑफ़ कार्बोकेटाइन देखना पड़ेगा। मार्कोनिकोव्स रूल है क्या? कुछ नहीं है, स्टेबिलिटी ऑफ़ कार्बोकेटाइन है। कितनी बार बताया क्लास में। तो अगर आप बॉन्ड को ब्रेक करोगे तो ऐसे ही करोगे, क्योंकि ये क्या बनेगा? बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन बन रहा है। ये देखो ओ सी एस थ्री यानी कि बी आर यहाँ पे ही आएगा। यानी कि ऑप्शन आप देखो कौन सा वाला, ये वाला हटा दो और ये वाला हटा दो। ए और डी में जाना है। अभी क्या है, देखो यहाँ पे तो ओ सी एस थ्री है, यहाँ पे ओ एच है, यानी कि एच बी आर एक्सेस में है तो वो क्या करेगा, यहाँ से भी मिथेनॉल को निकाल देगा, प्रोटोनेट करेगा और निकल जाएगा यहाँ से। तो क्या बन जाएगा आपका ऑप्शन डी आएगा। सेम क्वेश्चन जेईई मेन में पूछा है कल। आगे आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑर्गेनिक तो बहुत इजी है, हाँ प्रोटोनेशन हो जाएगी। Correct reactivity order of the compound alcoholic QH. Alcoholic QH मतलब एलिमिनेशन रिएक्शन एल्कीन बनेगी। तो आप लोग देखो किसमें सबसे फास्ट बनेगी।
इसमें बनेगी, देखना, क्योंकि ये क्या है, मोर सब्स्टिट्यूटेड होगा तो ए की तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी है, यानी कि सी ऑप्शन नहीं हो सकता है। उसके बाद सबसे कम इसकी बनेगी, क्यों? क्योंकि देखो ना क्या है ये प्राइमरी,
Yes ma'am.
ठीक है, तो यानी कि सबसे पीछे आएगा डी, तो ये भी हटा दो। बी और सी में कैसे करोगे? क्योंकि जब आप बी आर को निकालोगे तो बेसिकली यहाँ पे क्या बनने वाला है, यहाँ पे सी एल है, यहाँ पे बी आर है, तो इसको हम किस बेसिस पे करेंगे? On the basis of
Leaving group.
leaving group करेंगे, क्योंकि बी आर अच्छा लिविंग ग्रुप है तो सी का सबसे ज्यादा होगा, फिर बी का, फिर डी का। तो 67 का ऑप्शन क्या हो जाएगा तुम लोगों का, 67 का बी हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट आओ
Yes ma'am.
68 क्वेश्चन पे आओ। Which of the following compound is used in organic insecticide? ये तो डायरेक्ट था। डीडीटी, ये कहाँ पे यूज होता है?
DDT.
क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स में, ठीक है। फ्रीओन, ये क्वेश्चन था कल जेईई मेन में कि फ्रीओन 12 के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई थी, आप लोगों को बताना था कि क्या सही है क्या गलत है। तो फ्रीओन 12 तो वैसे ही आप बता देते क्लोरो फ्लोरोकार्बन्स में यूज होता है। नेक्स्ट आओ क्वेश्चन नंबर 69 पे, आपको ये दे रखा है, वो कह रहे हैं कि इसको आप प्रिपेयर नहीं कर सकते हो। आपको ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है किससे प्रिपेयर नहीं कर सकते हो। आप ये लिखोगे कर लोगे, बी से कर लोगे, सी से कर लोगे, मैं डी बता देती हूँ आपको क्योंकि इसका आंसर डी है। देखो कैसे, ये है आपका एसिटल, क्या है ये फॉर्मेल्डिहाइड है, और ये क्या आपका देखना ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, देखो एक बार।
Yes ma'am.
अच्छा एमजीएक्स, यानी कि आप क्या करते, आप ना ये करते, इस पे नेगेटिव है, इस पे पॉजिटिव है, ये आप अटैक करवा देते, लेकिन ध्यान रखना ये ग्रुप क्या है, बहुत ज्यादा क्या है, बल्कि है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में ध्यान रखना, अगर ऐसा कुछ बल्कि है ना ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, तो वो अटैक नहीं करेगा, नहीं बना पाएगा ये किसी भी हाल में। समझ रहे हो मेरी बात? ये अटैक, क्योंकि ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल की तरह जा रहा है। न्यूक्लियोफाइल अगर स्टीरिक हिंड्रेंस क्रिएट कर रहा है तो बेचारा कैसे जाएगा, नहीं जा पाएगा वो। समझ रहे हो, हाँ या ना? तो ऑप्शन डी इसका होना था आंसर। ए बी सी से तो आप ये प्रिपेयर कर लोगे, लेकिन जो डी वाला है उससे आप प्रिपेयर नहीं कर सकते हो। बोलो हाँ या ना। अब तुम्हें टाइपिंग करने में भी तुम्हारे हाथ दुख रहे हैं क्या सबके? Alcohol alcohol that will give most stable carbocation dehydration. Organic तो मोस्टली सारी वही आई हुई है जो मैंने आप लोगों को क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई थी। Alcohol that will give most stable carbocation, तो कौन होगा? Two methyl propane two ol, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होगा आप लोगों का, बना लो, जब आप पानी निकालोगे यहाँ से तो स्टेबल कार्बोकेटाइन बनेगा, तो ऑप्शन सी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये आपको क्या है, आ,
Three degree.
टर्शरी ब्यूटॉक्साइड दे रखा है, ये आपको अल्काइल हैलाइड है तो रिएक्शन कैसे हो रही है? ऐसे हो रही है, कैसी रिएक्शन है ये? विलियमसन सिंथेसिस ये मत लगा के Williamson continuous esterification फंसोगे।
Yes ma'am.
नेक्स्ट आओ। इथाइन इथाइन की रिएक्शन किससे है? याद करो। करवाई थी ये मैंने आप लोगों को एल्डिहाइड के टोन में। इथाइन क्या होता है ये? और आप इसकी रिएक्शन करा रहे हैं मर्क्यूरिक सल्फेट की प्रेजेंस में और एसिड लिया हुआ है। तो क्या बनता है? याद करो। याद करो क्या बनता है? ये बन जाता है। मैंने कहा था ये हटा के यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ लगा देना तो बस बन गया। क्या नाम है इसका? एसिटल्डिहाइड। बेंजेल्डिहाइड तो कैसे ही बनाओगे? है ना? बेंजेल्डिहाइड तो कैसे बनाओगे? दो कार्बन है। इथेनॉइल क्लोराइड भी कैसे बनाओगे? नहीं बन सकता किसी भी हाल में इथेनोइक एसिड। बचा क्या ये? तो हाइड्रेशन करा रहे हो, एसिटल्डिहाइड बनेगा। याद करना, फ़र्स्ट फ़र्स्ट मैंने आई थिंक फ़र्स्ट क्लास में मैंने आपको हाइड्रेशन ऑफ़ एल्काइंस बताया था, याद करो। उसके बाद है 73 which of the following do not undergo aldol condensation आप लोगों को जस्ट ये चेक करना है एल्डोल कंडेंसेशन के लिए
Alpha H.
एल्डोल कंडेंसेशन में क्या है alpha H should be present तो देखो किसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो यानी कि ये एल्डोल कंडेंसेशन में नहीं जाएगी। आगे आओ, आगे आओ। Which of the following reagents are used for the conversion of ethanoic acid to ethanoic anhydride? ये तो है कि मैं नेक्स्ट टाइम से तुम्हारे बैच में तो बिल्कुल भी नहीं कराऊँगी, तुम लोग तो बिल्कुल रिस्पॉन्स ही नहीं, मुझे लगता है मैं ही पेपर सॉल्व कर रही हूँ, मैंने ही पेपर दिया था।
Ma'am P two O five.
P two O five क्या होता है? कुछ नहीं करना आप लोगों को, बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये, देखो कैसे करोगे। इथेनोइक एसिड है, दो मॉलिक्यूल ले लो, दो मॉलिक्यूल ले लो, यहाँ से पानी निकाल दो। पानी निकालने के बाद देखो क्या बन जाएगा, इथेनोइक एनहाइड्राइड बन जाएगा। देखो तो वो का, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ ये देखना है आपको, बेसिकली डिहाइड्रेटिंग एजेंट देखना है। तो P2O5 बहुत अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। ये तो दोनों क्या करते हैं, ये दोनों तो OH को Cl में चेंज कर देते हैं, याद करो। तो अगर आप इथेनोइक एसिड की रिएक्शन इनसे कराओगे वो तो ये दे देंगे CH3COCl, समझ रहे हो आप लोगों को इथेनोइक एनहाइड्राइड नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आओ 75 क्वेश्चन पे, amines are reactive due to, क्यों अमाइंस रिएक्टिव है? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन में, और क्योंकि नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, जिसकी वजह से वो कैसे बिहेव कर रहे हैं? लुईस बेस की तरह बिहेव कर रहे हैं। यानी कि जब आप एसिडिक कंडीशन प्रोवाइड कराओगे तो वो अमोनियम आयन बना लेगा। ठीक है तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी कि सी इसका आंसर आना था। आ गया एन अमाइन एक्स एक अमाइन है एक्स मैं नीचे करके दिखा रही हूँ। ठीक है, उसको रिएक्ट किया है एच के साथ nitrous acid at low temperature वो कह रहे हैं कि स्टेबल डाइजोनियम क्लोराइड मिल रहा है। कौन से होते हैं स्टेबल डाइजोनियम सोल्ट देखो, अगर आप एलिफेटिक लोगे, क्योंकि आपको, आप लोगों को पता है, अगर सपोज़ मैं इनमें से कुछ भी ले लूँ तो सबसे पहले डाइजोनियम सोल्ट बनेगा। अगर आपका एलिफेटिक अमीन है तो वहाँ से क्या होगा? N2 बाहर निकल जाएगा और कार्बोकेटाइन की फॉर्मेशन कर लेगा। लेकिन जो ये बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बनेगा after the reaction with nitrous acid तो ये क्या होता है? स्टेबल होता है एट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे। तो ये आपका डी आंसर होगा। चैट बॉक्स में बताओ जल्दी। अमन अमन कुछ बोल क्यों नहीं रहे? अमन,
यस मैम.
बोल क्यों नहीं रहे कुछ आज? हो गया जेई का पेपर?
एक को है मैम।
अच्छा एक को है। ठीक है। ग्रुप नंबर में कौन से कौन से ग्रुप में हो तुम?
थर्टी फोर
अच्छा लिंक कहाँ से मिला तुम्हें फिर मेरा?
Chemistry ग्रुप में आया था।
अच्छा डाउट सोल्विंग वाले में?
Yes ma'am.
अच्छा। आगे देखो कपलिंग रिएक्शन किसका एग्जांपल है? मैंने आप लोगों को क्लास में भी कराया था इलेक्ट्रोफिलिक न्यूक्लियोफिलिक ठीक तो 77
मैम न्यूक्लियोफिलिक नहीं होता।
न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन है। न्यूक्लियोफिलिक कैसे होगा? देखो एक बार।
ओके मैम
ठीक है, आप बेसिकली क्या करवाते हो? बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड करवा लेते हो एंड और आप लेते हो, मान लो फिनोल ले लिया। तो वैसे निकलता तो HCl है, लेकिन ये जाके अटैक करता है ना इस पे तो कैसा रिएक्शन है?
और एच सी एल बाहर निकलता है।
इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है एच को हटा के ये लग जाता है ग्रुप ठीक है, ध्यान रखना। आगे चलो। उसके बाद है डी एंड ये क्या लिखा हुआ है? डी और प्लस क्या सिग्निफाई करते हैं in the structure of glucose तो डी तो मैंने आप लोगों को बताया था कॉन्फ़िगरेशन रिप्रेजेंट करते हैं। और जो प्लस है, ध्यान रखना कैपिटल डी कैपिटल डी जो है आपका कॉन्फ़िगरेशन रिप्रेजेंट करता है, ध्यान रखना। और जो स्मॉल डी है या जो स्मॉल एल है या जो प्लस माइनस है, वो ये बताता है कि लीवो रोटेटरी है या डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। समझ आ रहा है? तो प्लस क्या दिखा रहा है? आपका डेक्स्ट्रो रोटेटरी यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होना था। आगे चलिए। क्या बोला इन्होंने? Identify alpha D fructofuranose and beta D fructofuranose कैसे करोगे?
अल्फ़ा में क्या होता है? याद करो अल्फ़ा में मैंने ट्रिक बताया था कि जहाँ पे C S two O H और ओ एच ट्रांसपोजिशन पे हो, याद करो। और बीटा क्या होता है? जहाँ पे C S two O H and O H same position पे हो सेम साइड पे हो। तो देखो, यहाँ पे C S two O H जो है सेम साइड पे है, यानी कि फोर्थ वाला तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? बीटा को। तो देखो फोर्थ किसमें है? यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, हटा दो, और एक यहाँ पे है। समझ रहे हो? अब आपको ऊपर वाला डिसाइड करना है कि ऊपर दोनों जो आपके फ़र्स्ट और सेकंड स्ट्रक्चर बने हुए हैं वो किसके हैं, थर्ड के या फोर्थ के हैं? तो मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई थी डॉक्टर करके। मैंने कहा था जो राइट हैंड साइड है वो डाउन आएगा। तो यहाँ पे देखना एक बार C S two H right पे है तो नीचे आया, उसके बाद एच क्या है राइट पे है तो नीचे आया, उसके बाद ओ एच राइट पे है तो नीचे आया, ठीक है। तो यानी कि सेकंड एंड फोर्थ क्या होंगे आपके, बीटा वाले होंगे। तो कौन सा ऑप्शन है देखना एक बार, बी होगा इसका, देखना एक बार कंफर्म करो। ये तो तुम्हें मुझे बताना चाहिए था बट किसी ने नहीं बताया, किसी ने भी नहीं बताया। एटीएथ क्वेश्चन पे आओ। Which of the uh, proteins remain intact during denaturation process?
Primary.
Primary. The hormone responsible for preparing the uterus for implantation of fertilized egg is, बताओ बायो वाले बच्चे कौन सा हार्मोन होगा? वैसे तो ये पेपर में नहीं आएगा नीट वाले में, लेकिन हाँ बायो में आ सकता है, प्रोजेस्ट्रोन होगा इसका आंसर। ठीक है, चलिए आगे आओ। नेक्स्ट देखो न्यूमेरिकल था आप लोगों का, सिर्फ देखो ट्वेंटी क्वेश्चन ही रह गए हैं, फटाफट कर लेते हैं, कुछ ज्यादा नहीं है लेंथी। बॉइलिंग पॉइंट आपको दे रखा है बेटा पानी का, Boiling point, sorry boiling point of water at 750 mm Hg इतना दे रखा है। वो कह रहे हैं कि हाउ मच सुक्रोज, आप कितना सुक्रोज ऐड करोगे 500 gram of water so that it boils as 100 degree Celsius, मतलब कितना ऐड करोगे कि उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 100 डिग्री सेल्सियस जो है वो पहुँच जाए। तो क्या करें हम, ठीक है, कितना पानी डालोगे कि वो बॉयल होने लग जाए 100 डिग्री पे, तो कौन सा फॉर्मूला है, डेल्टा टीबी माइनस, ओ sorry, delta TB is equal to KB into M. Molality क्या, मोलैलिटी क्या होगी, W two by M two into one two by W one, यही होता है फॉर्मूला।
Yes ma'am.
केबी की वैल्यू आपको दे रखी है, गिवन मास निकालना है आपको सुक्रोज का, मोलर मास सुक्रोज का ध्यान रखो, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। अभी आप C twelve H twenty two O eleven का मोलर मास निकालने बैठ जाओगे ना, एक मिनट तो वहीं खा जाएगा आपका क्वेश्चन। तो सुक्रोज ग्लूकोज के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले आप लोगों को याद होने चाहिए, सॉरी मॉलिक्यूलर मास आप लोगों को या, याद होना चाहिए, काम आता है पेपर में। तो 342 होता है, गिवन मास हमें निकालना, मॉलिक्यूलर मास हो गया, सोलवेंट का मास कितना है 500, केबी की वैल्यू दे रखी है, डेल्टा टीबी क्या होगा,
Point five two.
T initial माइनस one.
ठीक है, क्या करोगे? हंड्रेड हंड्रेड माइनस कर दोगे नाइनटी नाइन पॉइंट फोर एट का। यही करते हो ना सोलवेंट का और सोल्यूशन का, सोल्यूशन माइनस सोलवेंट, ऐसे ही करते हो ना आप लोग।
Yes ma'am.
ठीक है, तो बस माइनस कर देना, पॉइंट समथिंग आ जाएगा और बस वैल्यू पुट करना, आंसर देखना डी आएगा इसका। एक बार मैं चेक भी कर लेती हूँ। हाँ, 82 का डी आंसर है तुम लोगों का। ध्यान रखना जो ये 500 ग्राम है ना, इसको आपको केजी में भी चेंज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो केबी की वैल्यू केजी में है, तो थाउजेंड से आप लोगों को डिवाइड भी करना है, तो ध्यान रखना यूनिट का ध्यान रखना। आप लोगों ने ये फॉर्मूला किया होगा thousand by W one, but मैं ऐसे नहीं करवाती हूँ कभी भी, मैं हमेशा यहाँ पे वन बाई डब्ल्यू वन लिखाती हूँ, क्योंकि अगर एग्जामिनर ने आप लोगों के साथ यूनिट में खेल गया वो तो फंस जाओगे अगर थाउजेंड लगा दिया ऊपर। इसीलिए इसलिए क्या चलो एक वो बोलते हैं ना थोड़ा सीक्वेंस में चलो कि दे क्या रखा है, पूछ क्या रखा है, किस यूनिट में मुझे कैसे चेंज करना है, ऐसे चलोगे तो गलत नहीं होगा क्वेश्चन। ठीक है, उसके बाद देखो 83 क्वेश्चन फिर सॉल्यूशन से है। उन्होंने बोला है कि delta H solution is accepted to be positive, मतलब जो डेल्टा एच आ रहा है वो पॉजिटिव आ रहा है। ये कब आता है पॉजिटिव? जब आपकी सोल्यूट और सोलवेंट की इंटरेक्शन, जो सोल्यूट और सोलवेंट बना है, जैसे आपने सोल्यूट सोल्यूट की इंटरेक्शन, सोलवेंट सोलवेंट की इंटरेक्शन बना क्या है इससे सोल्यूट सोलवेंट। तो अगर सोल्यूट और सोलवेंट की इंटरेक्शन कम है तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, और वेपर प्रेशर अगर ज्यादा हो जाएगा तो उस केस में डेल्टा एच क्या होता है, बोलो,
Ma'am positive.
पॉजिटिव होता है। तो फर्स्ट वाले में देखो solute solvent interaction are same, ये तो आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन है। यहाँ पे देखो इसमें बोला सोल्यूट सोल्यूट की इंटरेक्शन बहुत ज्यादा है then solvent solvent interaction and solute solvent, ये तो बिल्कुल ही गलत है।
Yes ma'am.
सोल्यूट सोलवेंट की इंटरेक्शन बहुत कम होगी तभी वेपर प्रेशर ज्यादा होगा एंड आपका डेल्टा एच पॉजिटिव होगा, और इसको हम क्या बोलेंगे, पॉजिटिव डेविएशन बोलते हैं। ठीक है, समझ में आया? आगे आइए, फिर सॉल्यूशन का क्वेश्चन है, which of the following aqueous one molal solution has the highest freezing point. देखो मैंने आप लोगों को बताया था कोलिगेटिव प्रॉपर्टी थी एक आपकी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, है ना, वो किस पे डिपेंड करती है, नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है। बोलो हाँ या ना, कि कितने डिसोसिएट हुए। तो जितने number of solute particle dissociate होंगे उतना क्या होगा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होगा, यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट जीरो से कम चला जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा है, हाईएस्ट फ्रीजिंग पॉइंट पूछा है, जबकि बेरियम क्लोराइड डिसोसिएट होके कितने में डिसोसिएट होगा, थ्री नंबर ऑफ पार्टिकल में। एल्यूमिनियम सल्फेट किस, किसमें होगा, पाँच में डिसोसिएट करवाना है इसको, और केबीआर होगा दो में, जबकि यूरिया तो होगा नहीं वन। तो सबसे ज्यादा फ्रीजिंग पॉइंट किसका होगा, इसका। अगर ये पूछते सबसे कम किसका होगा तो आपका आंसर आता डी, एल्यूमिनियम सल्फेट। क्या ये कंसेप्ट क्लियर हुआ?
85 क्वेश्चन में क्या मिनिमम ऑस्मोटिक प्रेशर तो आपको पता है pi is equal to iota into C into R T R T तो छोड़ो। आयोटा जितना ज़्यादा आयोटा होगा उतना पाई ज़्यादा होगा। तो देखो NaCl में दो होगा तो इसको तो हटा दो, क्योंकि हमें मिनिमम देखना है। तो यानी कि ग्लूकोज और यूरिया में देखो, ग्लूकोज और यूरिया तो नॉन डिसोसिएट है, आयोटा की वैल्यू वन होगी तो यानी कि इसका ऑस्मोटिक प्रेशर किससे रिलेट कर गया, किस पे डिपेंड कर गया, कंसंट्रेशन पे। तो जितनी ज़्यादा कंसंट्रेशन उसका ऑस्मोटिक प्रेशर उतना ज़्यादा, यानी कि यहाँ टू मोलर है या वन मोलर है तो टू मोलर का ज़्यादा हो जाएगा सबसे और वन मोलर का सबसे कम हो जाएगा। तो ऐसे करना था ये क्वेश्चन। बोलो हाँ के ना। यहाँ पे आओ, when 10 gram of non volatile solute is dissolved in it raises boiling point. देखो सिंपल है, वही क्वेश्चन है, के बी इंटू एम। आपको सारी वैल्यूज़ दी हुई है, सारी। आपको डेल्टा टीबी भी दे रखा है, केबी की वैल्यू भी दे रखी है, और आपको मोलैलिटी यानी कि W two by M two one by W one सब कुछ दे रखा है। देखो गिवन मास दिया हुआ है, सोलवेंट का मास दिया हुआ है, आपको ये एम टू निकालना है, बिल्कुल सेम है। इसका आंसर मैं बता देती हूँ आप लोगों को, 86 का रहेगा आंसर डी, 253 ग्राम पर मोल, निकाल के देख लेना। सेम, बिल्कुल सेम है, कुछ भी नहीं है। बस हाँ ये मैं मानूँगी कि पेपर लेंदी था केमिस्ट्री का, क्योंकि न्यूमेरिकल बहुत आ गए थे। जैसे देखो नेक्स्ट 87 क्वेश्चन पे आओ, Corrosion of iron is essential and electrochemical phenomena. अगर किसी ने कोरोजन वाला पढ़ा है टॉपिक तो उसने ये कर लिया होगा। क्या होता है कोरोजन में कि जो आयरन होता है वो ऑक्सीडाइज होता है Fe two plus में, Fe two plus में ऑक्सीडाइज होता है आपका आयरन टू प्लस। तो जहाँ पे ये आयरन थ्री प्लस लिखा हुआ है ना, उसको तो वैसे ही हटा दो, ठीक है। और जो O2 है बेसिकली क्या करता है वो पानी के साथ दो इलेक्ट्रॉन और ये कर देता है, and dissolved oxygen is reduced to H2O। तो ऑप्शन कौन सा आएगा इसमें देखना, ऑप्शन आएगा इसमें आपका ए आएगा कि Fe जो है Fe two plus में ऑक्सीडाइज हो जाएगा और जब डिसोल्व करोगे उसको ऑक्सीजन में is reduce to H2O। ठीक है, ये सारे गलत है, ये सारे गलत है, हटा दो इसको, ठीक है। उसके बाद है ये देखो 88 question, when a quantity of electricity uh, is passed through copper sulfate solution, इतना कॉपर डिपॉजिट हुआ है, वो कह रहे हैं कि same electric quantity of electricity pass की गई है एसिडिफाइड वाटर से, तो आपसे पूछा वॉल्यूम कितना लिबरेट होगा एसटीपी पे। क्लास में भी करवाया था ये, अगर आपने सोमेश सर से भी क्लास ली होगी तो उन्होंने भी ये क्वेश्चन पक्का करवाया होगा, ठीक है। तो वो बस रिवाइज नहीं करते हो। तो ये किसका क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोलिसिस से है ये क्वेश्चन।
फैराडे कौन सा लो है? Second
Yes ma'am second law
तो कैसे बनेगा? Equivalent mass of copper equivalent mass of copper divide by equivalent mass of H2 ठीक है? और कॉपर का मास कितना दे रखा है? मतलब डब्ल्यू वेट ऑफ़ कॉपर यहाँ पे लिख लो, और वेट ऑफ़ हाइड्रोजन तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले वेट ऑफ़ हाइड्रोजन निकालेंगे। कैसे निकालोगे weight of hydrogen equivalent mass क्या होता है? Molar mass by N factor तो कॉपर सल्फेट में एन फैक्टर कितना होगा? निकाल लेना, दो इलेक्ट्रॉन होगा। ऐसे ही मास मोलर मास क्या होगा हाइड्रोजन का? दो। और इसमें एन फैक्टर क्या होगा? टू। मैम कैसे? देखो इधर, two H plus two electron से बना ही तो है एच टू क्योंकि एसिडिफाई है ना तो एच प्लस तो हो गई। ठीक है? और वेट कितना दे रखा है सीयू का? पॉइंट वन सिक्स यहाँ से वेट ऑफ़ एच टू निकाल लो। टू से टू कैंसिल थर्टी टू बताओ। लेकिन आपसे पूछा क्या है? कितना वॉल्यूम लिबरेट होगा? कितना वॉल्यूम एसटीपी पे वॉल्यूम कितना होता है? Two two four four zero centimetre cube. इसमें हाइड्रोजन कितना होगा? दो ग्राम। तो आप ये निकाल लोगे? Zero point one six by thirty two करके। देख लेना इसमें कितना होगा। Twenty two point four litre होता है, लेकिन आप लोगों को देखो आंसर किसमें रिपोर्ट करना है? सेंटीमीटर क्यूब में। तो एक लीटर किसके बराबर होता है? टेन की पावर थ्री सेंटीमीटर क्यूब। तभी मैंने ये लिखा है। तो जब आपको पता है इतने में इतना है दो ग्राम, आपको पता है ना एसटीपी पे किसके इक्वल होता है? मोलर मास के इक्वल होता है, क्योंकि हमें एच टू का निकालना है। तो ये हमने गिवन के लिए निकाल लिया तो देख लो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, बस खत्म कहानी। ठीक है, एक बार हम क्या करते हैं एट्टी नाइन वाले को छोड़ देते हैं क्वेश्चन, वो थोड़ा लेंथी है, बाकी देख लेते हैं। ठीक है, उसको मैं बाद में करवाती हूँ। यहाँ पे आओ क्वेश्चन 90 क्वेश्चन में क्या है, ड्राई सेल में कौन यूज़ होता है? MnO2, याद करो डी एंड एफ ब्लॉक में पढ़ा था हमने, याद करो last application of D and F block. ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन देखो, for a reaction the T half आपको दे रखा है, sorry T half values for initial concentration time दिया हुआ है one minute and two minute, order बताना है।
yes ma'am
मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला लिखवाया था, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट बताया था मैंने। क्या करना है आपको, T half one divide by T half two, ठीक है, A two by A one N minus one, N क्या है यहाँ पे ऑर्डर, टी हाफ अगर मैं मान के चलो एक मिनट के लिए, एक मिनट के लिए कितनी कंसंट्रेशन है, पॉइंट एट, ठीक है, सिक्सटी फोर मिनट के लिए कंसंट्रेशन कितनी है इनिशियल, देखो कितनी है, point two N minus one, बोलो हाँ के ना।
बोलो।
Yes ma'am.
अब क्या करना है? सोल्व कर लो इसको। टाइम आपको दे रखा है ज़ीरो पॉइंट इसको सोल्व कर लो टू बाई एट तो क्या होगा इसका? N minus one one by four इसको कैसे लिख सकते हो? फोर की पावर थ्री लिख सकते हो क्या इसको? फोर फोर जा सिक्सटीन सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर लिख सकते हो क्या वन की power four one by four की पावर थ्री और ये क्या है? One by four n minus one तो n minus one is equal to three एक सेकेंड, गलत कर दिया क्या मैंने? इसका आंसर नाइनटी वन का हाँ ठीक है। N की पावर माइनस वन थ्री तो एन कितना आ जाएगा? फोर तो ऑप्शन क्या आ जाएगा इसका? फोर ये करना था क्वेश्चन क्लास में करवाया हुआ क्वेश्चन है। क्लास में मैंने करवाया था, उसका आंसर टू था, यहाँ पे थोड़ा सा और चेंज कर दिया बस। लेकिन आप लोग बिल्कुल चुप हो। नेक्स्ट करो 92 कैसे करोगे? हाँ 92 कैसे करोगे? आपको क्या दे, दे रखा है? The rate of decomposition of ammonia is found to the is found to depend upon the concentration of ammonia as ये दे रखा है। कितना इजी क्वेश्चन था। क्या पूछा है? जब NH3 की कंसंट्रेशन बहुत हाई होगी और बहुत लो होगी ऑर्डर बताना है। इतना अच्छा क्वेश्चन और इतना इजी अच्छा इन द सेंस इंपॉर्टेंट तो देखो जब आप अमोनिया की कंसंट्रेशन को बहुत ज़्यादा कर दोगे डिनोमिनेटर में देखो कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा कर दोगे अमोनिया की तो क्या वन को नेग्लेक्ट कर दूँ मैं? तो देख, देखना रेट क्या आ जाएगा? K one ammonia divide by K two ammonia. Cancel कर दो K one by K two zero order हो जाएगा। और अगर आप लो कर दोगे कंसंट्रेशन तो क्या करोगे? इसको नेग्लेक्ट कर दोगे तो क्या हो जाएगा? ऑर्डर अमोनिया के रिस्पेक्ट में वन ज़ीरो और वन ऑर्डर आना था, थोड़ा सा दिमाग यूज़ करना था, बस हो जाता question. F E two plus spin only magnetic moment ये तो कर लोगे इजी कुछ नहीं करना फाइव आ जाएगा इसका आंसर फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। नेक्स्ट देखो द करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है आप लोगों को। क्या लिखा हुआ है? Cerium plus four in aqueous solution is not known अरे ये कैसे हो सकता है? ये तो हमने देखा था स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। एक्टिनोइड कंट्रेक्शन क्या सेम होती है? नहीं, ज़्यादा होती है, ये भी हटाओ।
ठीक है the lanthanoid and actinoids do not show variable oxidation state ना भाई एक्टिनोइड्स तो बहुत सारी वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाती है तो ए इसका करेक्ट होगा कि जो लेंथेनोइड्स की स्टार्टिंग के मेंबर्स हैं वो कैल्शियम जैसे उनकी प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे आयनाइजेशन एनर्जी हो गया। मरकरी लिक्विड है मरकरी लिक्विड क्यों है? क्योंकि क्या है मेटेलिक बॉन्डिंग वीक है, बिल्कुल। क्यों वीक है? क्योंकि मैम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ही नहीं है कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है डी डी ओवरलैपिंग ही नहीं हो पाएगी। क्योंकि ओवरलैपिंग कब हो पाती है? जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो ना तो बेचारे के पास है ही नहीं तो ओवरलैपिंग क्या करेगा? ठीक है तो इसीलिए वो लिक्विड मेटल है। ठीक है, उसके बाद है which of the following is a square planar complex याद करो, मैंने आपको बोला था। अगर आपके फोर डी और फाइव डी स्पेशली स्पेशली अगर मैं बात करूँ पैलेडियम और प्लेटिनम की प्लेडियम और प्लेटिनम की बात करूँ तो उसमें क्या होते हैं? डिपेंड नहीं करता कि आपका लिगेंड स्ट्रोंग है या वीक है, वो हमेशा स्क्वायर प्लानर कॉम्प्लेक्स ही बनाएँगे। यानी कि जो प्लेटिनम है, वो क्या करेगा? स्क्वायर प्लानर कॉम्प्लेक्स ही बनाएगा। समझ में आया? इसमें आपको बताना है हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म कैसे करोगे? जिसमें नंबर ऑफ़ अनपेड ज़्यादा होंगे तो जिंक टू प्लस में तो क्या है? डी टेन है। क्रोमियम थ्री प्लस में डी थ्री है और इसमें क्या है? डी नाइन है मतलब एक ही अनपेयर्ड होगा। इसमें तीन होंगे एफ़ थ्री प्लस में डी फाइव सबसे ज़्यादा अनपेयर्ड इसमें तो क्या हो जाएगा? इसके वो हो जाएँगे। सबसे ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो मैग्नेटिक मूवमेंट भी उसका सबसे ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि पैरामैग्नेटिक बिहेवियर उसका ही सबसे ज़्यादा होगा। ओके इसके बाद 98 M A two B two C two type कोई भी ले लो इसका एग्जांपल सपोज़ मैं ये ले लेती हूँ। एन एस थ्री टू ले लो सी एल टू ले लो बी are to ले लो। इसका बना के देखना। M A two B two C two बना के देखना इसके ज्योमेट्रिकल आइसोमर कितने बनेंगे, पाँच बनेंगे डायरेक्ट ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आता है, आज बना के देखोगे तुम। फिर देखो which one of the following is most reactive towards nucleophilic substitution reaction class में करवाया था, सब में सीएल बाहर निकाल दो, सब में सीएल बाहर निकाल दो तो देखो ये क्या बनेगा आप लोगों का एलाइलिक कार्बोकेटाइन बनेगा, वो सबसे ज़्यादा क्या होगा रिएक्टिव होगा टूवर्ड्स आपका न्यूक्लियोफिलिक क्योंकि यहाँ पे क्या होगा बेंजीन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड के ऊपर और यहाँ पे भी डबल बॉन्ड के ऊपर तो ये नहीं हो सकता, इसका डी होगा क्लास में कराया था। उसके बाद है when CH3 CHBr CH2 CH3 react करेगा KOH के साथ, देखो in the presence of water अब कंफ्यूज मत होना मैम पोलर सोलवेंट है। देखो उन्होंने क्या पहले ही मेंशन कर दिया SN2 reaction से जाएगा तो SN2 में क्या होता है? इन्वर्जन होता है। SN2 में क्या होता है? इन्वर्जन होता है। बोलो हाँ या ना? ये क्वेश्चन मैं आपको कल करवाऊँगी क्लास में, थोड़ा सा लेंदी है ये, ठीक है? तो ये मैं करवाऊँगी। बाकी मैंने सारे आप लोगों को क्वेश्चन सोल्व करा दिए। देखो ज़्यादा टाइम लगा ही।